How to travel Kazakhstan. अगर आप Kazakhstan जाने का प्लान कर रहे हो तो इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी जो आपको चाहिए। फिर भी अगर कोई आपके मन में क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ लेना, मैं आपको उसका आंसर दे दूंगा। तो चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम इन सेवन पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो हमारा पहला पॉइंट है फ़्लाइट एंड वीज़ा। Kazakhstan जाने के लिए इंडिया से सिर्फ दो ही जगह से फ़्लाइट जाती है, एक है मुंबई और दूसरा है दिल्ली। और फ़्लाइट की कॉस्ट लगभग अराउंड टेन थाउजेंड टू फिफ्टीन थाउजेंड में वेरी करती है। हम जब गए थे नवंबर ट्वेंटी थ्री में तो हमें बहुत ही सस्ते फ़्लाइट मिले थे, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में हमें रिटर्न टिकट मिले थे। तो आप एक बार Skyscanner पे ज़रूर चेक कर लेना कि आप जिस डेट पे जा रहे हो तो उस समय प्राइस क्या है। और इंडियंस के लिए वहाँ पे वीज़ा फ्री है, तो आपको कोई भी वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली जा सकते हो, आपको स्टैम्प दे के एंट्री दे देंगे। तो हमारा दूसरा पॉइंट है SIM card and currency exchange. हमें कहाँ से SIM card and currency exchange करना होगा, तो आप चाहे तो एयरपोर्ट पे भी कर सकते हो या सिटी के अंदर शॉप्स होते हैं वहाँ पे भी कर सकते हो। जब हम Kazakhstan में थे तो हमने देखा कि इन दोनों में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बस पचास सौ रुपये का डिफरेंस है। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप एयरपोर्ट पे ही कीजिए, क्योंकि हमारे साथ एक स्कैम हुआ था जस्ट बिकॉज हमारे पास सिम कार्ड नहीं था। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप SIM card and currency exchange airport पे ही कीजिए, जो आपके लिए बढ़िया होगा। तो हमारा तीसरा पॉइंट है कि Kazakhstan में हम स्टे कहाँ करें। अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप एक होटल बुक कीजिए जिसकी cost around one thousand five hundred to two thousand per night आपको मिल जाएंगी। बट अगर आप दोस्तों के साथ जा रहे हो तो मैं आपको हमेशा रिकमेंड करूँगा कि आप हॉस्टल बुक कीजिए जिसकी cost around five hundred to six hundred rupees per night के लिए आपको मिल जाएंगी। यहाँ तक आपने वीडियो देखी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अपने अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा चौथा पॉइंट है फूड। Kazakhstan में हमें किस प्रकार का खाना मिलेगा। अगर आप नॉनवेज खाते हो तो आपको कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे नॉनवेज मेनू अवेलेबल है। बट आप सिर्फ वेज खाते हो, अंडा भी नहीं खाते, तो मोस्टली आपको वहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि वहाँ पे वेज बहुत ही कम लोग खाते हैं। और अगर आपको Kazakhstan का लोकल कुजिन ट्राई करना है तो कगनत करके एक होटल चेन है जो Kazakhstan में बहुत फेमस है, वहाँ पे आप जा सकते हो। हम भी गए थे और उनका खाना बहुत ही बढ़िया था, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में। तो आप Kazakhstan जा रहे हो तो कगनत को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। उसके साथ वहाँ पे मैकडी और बर्गर किंग जैसे फास्ट फूड आउटलेट भी है जो आप ट्राई कर सकते हो।
इस पॉइंट में हम देखने वाले हैं कि Kazakhstan में कौन कौन से प्लेसेस आपको विज़िट करने चाहिए। Kazakhstan में तीन सिटी बहुत फेमस है, almaty, shymkent और astana. मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि आप तीनों ही सिटीज़ को विज़िट करो। तो मोस्टली आपके ट्रिप का मैक्सिमम समय almaty में ही जाने वाला है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे अमेजिंग प्लेसेस है जो आपको विज़िट करने चाहिए, जैसे कि बिग almaty लेक। हम जब गए थे तो वो क्लोज था, इसलिए हम नहीं देख पाए। उसके बाद Shymbulak, Kolsai lake, Kaindy lake, Charyn canyon, Zenkov cathedral, green bazaar, first president park, state museum, ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं जो आप almaty में विज़िट कर सकते हो। तो हमारा दूसरा शहर है shymkent. shymkent में आपको सिर्फ दो ही दिन स्टे करना है। एक दिन आप shymkent की सिटी एक्सप्लोर करोगे और दूसरे दिन आप turkeystan जाओगे, जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लेस है। आपको वो डेफिनेटली विज़िट करना चाहिए। shymkent से आप जाने वाले हो astana. astana में मैं आपको दो प्लेसेस हाईली रिकमेंड करता हूँ, जो कि है grand mosque of Astana and national museum. ये दोनों प्लेसेस बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। उसके साथ वहाँ पे बहुत सारे ऐसे पार्क है, मॉल्स है और आप एक अर्बन सिटी का एक्सपीरियंस astana में ले सकते हो। अगर आपको नेचर में travel करना पसंद है तो आप astana में बोर हो जाओगे, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन दिन तक ही वहाँ पे स्टे कीजिए। तो हमने देखा कि हमें Kazakhstan में कौन-कौन से प्लेसेस को विज़िट करना है। अभी हम देखेंगे कि उन प्लेसेस को हमें कैसे विज़िट करना है। Kazakhstan में पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत ही बढ़िया है। यांडेक्स करके एक ऐप आता है जिसमें आपको बस की सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएंगी। अगर आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाना है तो सिर्फ आपको डेस्टिनेशन डालना है, वो आपको बताएगा कि कौन से बस स्टॉप पे जाना है, कौन से नंबर की बस आपको पकड़नी है और कितने बजे वो बस आएगी। ये सारी एग्जैक्ट डिटेल आपको इस ऐप में मिल जाती है। उसके साथ साथ इस ऐप में आप टैक्सी भी बुक कर सकते हो, बट आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करना पसंद नहीं है तो आप वहाँ पे अपने लिए एक कार भी रेंट कर सकते हो, जिसकी कॉस्ट लगभग four thousand to five hundred per day के हिसाब से आपको मिल जाएगी। almaty में आपको Charyn canyon, Kolsai lake, Kaindy lake, इनके लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं है, इसलिए आपको मोस्टली टूर ही बुक करना पड़ेगा। तो आइदर आप एक ग्रुप टूर बुक कर सकते हो या प्राइवेट टूर बुक कर सकते हो अगर आपका ग्रुप बड़ा है तो। अगर आप विंटर में जा रहे हो तो वहाँ पे एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें ग्रुप टूर बुक करते समय कि उनकी गाड़ी फोर बाई फोर है या नहीं, एक बार उनसे पूछ लीजिए, क्योंकि कैंडी लेक के लिए रास्ता बहुत ही ख़राब है, इसके लिए आपको फोर बाई फोर गाड़ी चाहिए, नहीं तो आपको वहाँ पे अलग से पे करना पड़ेगा सिर्फ कैंडी लेक की तरफ जाने के लिए। अगर आपको हमारे टूर guide का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए, मैं आपको उनकी डिटेल्स भेज दूंगा। ये हो गया almaty का। shymkent से turkeystan जाने के लिए आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। वहाँ पे जाने के लिए आपको शेयर टैक्सी, बस, ट्रेन, ये तीनों चीज़ अवेलेबल है। जब हम गए थे तो सिर्फ शेयर टैक्सी अवेलेबल थी, इसलिए shymkent जाने के बाद एक बार आप वहाँ पे चेक कर लीजिए।
astana में सारे प्लेसेस बहुत ही आसपास है, तो आपको वहाँ पे कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। सिर्फ यांडेक्स ऐप को फॉलो कीजिए। तो ये हो गई सारी ट्रैवलिंग की चीज़ें। अब हम देखते हैं कि Kazakhstan में हमें कौन से समय पे विज़िट करना चाहिए। अगर आपको विंटर पसंद है, स्नो देखना है, तो आप नवंबर से जनवरी में विज़िट कर सकते हो। उस समय वहाँ पे बहुत ही स्नो होती है। बट आपको Kazakhstan में ग्रीनरी एक्सपीरियंस करनी है तो आप समर में विज़िट कर सकते हो, जो कि होता है मई टू सितंबर। और आप वहाँ पे फरवरी और मार्च में बिल्कुल भी विज़िट मत कीजिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत ही हैवी स्नोफॉल होती है। आपको कौन से भी प्लेसेस अच्छे से एक्सपीरियंस करने के लिए नहीं मिलेंगे। तो ये रहा मेरा Kazakhstan के लिए पूरा guide. अगर मेरे से कोई टॉपिक मिस हुआ तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर पूछे, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूँगा। और अगर आपको मेरे Kazakhstan के पर्सनल व्लॉग देख रहे हैं तो यहाँ पे ऊपर राइट में प्लेलिस्ट दी हुई है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो।